कि यह आज आज बात करेंगे लाइटिंग सेक्शन lcd डिस्प्ले में लाइटिंग सेक्शन में आपको क्या-क्या प्रादूम्स आ रहा है ज्यादा लोग उसको ट्रबल्शूटिंग अच्छे तरह कर नहीं कर पा रहा है तो इसलिए मैं इधर यह सेक्षन में आपको नटिंग करना है और स्देदा इसको ट्रबल्शूट करना एंप को दिखाने के लिए नियुक्य गोपन कर रहा है माई तो इधर बोर्म नियों में एक स्केमाटिक डेग्रम ओपन करे तो इसमें आपको इक स्केमाटिक डाग्रम ओपन करके देखा आपको इसमें लाइटिंग सेक्शन में आपको क्या-क्या क्या लाइन्स इंपॉर्डिंट है और ओ discoveries को हम कईसा छेक खरना है schematic कैसा read करना है आपको यह वीडिया में आपको दिखाएगा अब इसमें देखो हम इदर एक schematic open कर रहा है आप schematic में आपकी show me में में कुण सब एक model का schematic ले रहा है तो आपके पास एक मेया model आया बोलके सोच हो आपका नया model को तो हम अच्छा तरह से lighting section को कैसा solve करना है इसको through schematic level आपको यह दर बताएगा मैं तो पहले पहले कौन सा भी model आये तो हम क्या करना है पहले schematic download करना है इसको नहीं तो आपके पास schematic आपको देखे तो देखे तो देखे तो देखो ले आउट में क्या है आपका components schematic में comfort कहा कहा board में place हुआ identification करने के लिए यह जुज होगा आपको ओके आपका layout में दोर दिखेगा आपको एक side A और side B तो इसमें क्या है यू बोल तो क्या है जे बोल तो क्या है यह पूरा already मैं दूसरा videos बना के मेरा चानल पर है आप यह चानल को subscribe करके उन पर देख सकते हैं पूरा वीडियो उसको एक बार कि तो पहले हम क्या कर रहा है इदर side A side B ओके इसमें आपको easily find out हो जाएगा comfort कहा है क्या है और next मैं open कर रहा है schematics तो आप देखो आप यह schematics में यूज करके आपको लाइटिंग सेक्शन प्रावब्म यीजिले हम solve कर सकते हैं यह कैसा रीड करना है क्या है कहा से कहा तक चिक करना है क्या चिक करना है आपको यह वीडियो में मैं दिखाएगा तो देखो आप देखे तो एक स्केमाटिक डियाग्राम देखे तो इस थारग पेजस दिख रहा है उपर वन नेमर बोल के हैं तो यह पेजस में हम्को स्केमाटिक में देखर तो आप मैं यह पेजस को डाउन करके दिख रहा है, आपको देखो, टोटल पेज़ेस आपको 33 पेज़ेस दिख रहा है, ओके 33 पेज़ेस, इसमें कून सा आपका लाइटिंग सेक्षन है, लाइटिंग ऐसी कहा है, अमारे डिस्प्ले करनेटर कहा है, देखने के लिए आपको मुश्किल हो जाएगा, तो इसलिए हैं क्या कर रहा है, पहले लेओट उपन कर रहा है, लेओट में आपको डिस्प्ले कहा से डिस्कनेट कर रहा है, वो ही आपका डिस्प्ले करनेटर होगा, तो यह हमारा आपको इदर दिख रहा है, जे 1-8-0-1, आपको पता चलेगा आपका बोट से, कहा से आप युज़ दिश्प्रेंट कर रहा है, वह यह आपका डिसप्ले करंटर, इधर MIPA लाइन देके तो भी आपको इमेज लाइन देके तो भी आपको पता चलेगा, तो आप इधर देख सकते युज़ जीरो वन डिस्प्ले करेंटर, आपका LCD करेंटर, तो मैं इधर स्केमाडिक म इसमेर आपको कन्टर के पास लेके जाएगा तो देखो आपका जे ओनेट जीरो वन डायरेट आगा अभी पेज नेमबर 18 पे है देख रहा है इदर ओके तो इदर क्या है आपका कहा है अमारा डिस्प्लेटर आपको पाथा चल जाया तो आपका डिस्प्लेटर देखे तो यह है अमारा डिस्प्लेटर LCD गर्म टर ओके यह क्नेक्टर पे आपको देखे तो आपको इदर पिंस धिखरा है भी आपको इसमें कों सा लाइन चेक करना है वे लाइटिंग नहीं आए तो इदर देखे तो देखो लाइटिंग में आपको मेश्कू में इंपोर्टेट क्य यह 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 तीनों लाइन इंपोर्टेंट है आमको हमारे को यह तीनों लाइन देखना पड़ेगा लाइटिंग सेक्षन नहीं है तो LCD आनोड जाधा प्राब्म आएगा आपको और एक लाइन भी है उसको आम क्या बूलेगा ब्राइटनेस लेवल कंट्रोल करने के लिए पहल लाइन यूज करते हैं तो यह यह लाइन हम खब्चेक करना है आपका और डिस्पले लगाया पूरा सही तरह है पर फिर विए आपका ब्राइटनेस लेवल कम ज्यादा नए हो रहा है तो पहले वेरे इंपोटेंट क्या है हमारा थीनों लाइन को हम फोकस करेंगे इसमें क् लाइटिंग सेक्शन में हम फोर ट्रक्स को फोकस करना पड़ेगा एक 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 अनोड कैतोर्ड वां कैतोर्ड ऊन्रे क्या है काप की चार लाइन यह ब्रैटनेस लेवल के लिए काम हो रहा है तो पूरा मिला तो आपको चार लाइन क्षा लाइन अनोड का प्राक वेरीं 3D आनोड, LCD ब्लाक लेड, कैतोड 1, कैतोड 2 और कैपसी टोटल 4 लाइन्स फेरी इंपोर्टेंट आपको कभी भी कौन सा भी मोडल पे LCD में प्रावलों में आए तो यह 4 ट्रक्स हम देखना पड़ेगा, इसमें में इंपोर्टेंट क्या है, 3 लेन चेक करना है, तो इसमें हम देखेंगे, इधर देखा तो आपका डिस्प्लेई करनेटर दिख रहा है यह डिस्प्लेई करनेटर में 1 to 20 21 to 40 total 40 पिन्स दिख रहा है इसमें देगा तो 42 43 वो पूरा ग्राउंड दिख रहा है 44 फ्राउंट वाला है तो इधर देगा 1 to 20 21 to 40 जिए में इंपोर्टेंट पिन्स अमारको इसमें अमार लाइटिंग सेक्षन के लिए लाइट के लिए आपको कौन सा ट्राइट चाहिए अब देखो LCD आनोड कैतोड वन कैतोड टूट तो मींस 20 20 पिन आनोड 18 पिन 17 पिन तो यह त्रीट ट्राक को हम चेक करना पड़ेगा इसमें कौन सा रीज में चेक करना माल्टिमेटर में कौन सा मोड यूज करना वह इधर बताएगा आपको यहाँ देखो LCD आनोड अब यह लाइन कहा से आ रहा है पहले आपस्पेमाटिक ủ आपको एकस्प्स्प्रेम करने के लिए मैं कोशिश कर रहा है तो यहाँ देखो आपका LCD आनोड डिस्प्ले करनेकर से वह इस Осब उनक्राइब को मैं LCD ब्लाइक लाइक लाइक को सच किया साफके करें उदर सब्सक्राइब करें तो इस च्छ मारत पहां से आրा है कोशलर पेज से जिसे आ 레 아 है हम को इदर पता चल रहा है तो यह द Judel rif लिए एल सीदे बैक लब कि तो यदर दो ह सिसक्का घर कर लकाई थे मशरक टरागा है विप हैं विप एक तो इसम्च क्वाएं और यह हाट गालत के शाट रहा इस तो तो चार्जराइसी कहा है PMI तो PMI में आएगा PMU में आएगा नाई तो सप्रेट चार्जराइसी से आएगा तो में वोल्टेज है वीपी हैच पावर तो यह पहले आ गया देखो यहां एक फीजबल रिसिटर जीरो और आर जीरो और इसी इसलिए इसलोए वहां से दो केपी कीया वह दो केपस्टर का काम क्या है इस फैसी ब्लॉक्स दीसई तो यहार यह ऑपर से क्या करेगा तोई must क करेंगا DC to pure DC और standard voltage इसका देखो इसका voltage देखो 2.2 microfarad capacitor है 0402 si है 10 voltage इसका capability बोलतो हो यह tolerance 20% का है तो यह capacitor क्या है चार्ज डिस्चार्ज रहता ना इसमें इसलिए यह क्या करेगा voltage को stable बनाके एक standard voltage को ओके तो यह सी pulses कुछ आए तो इसको ground करके बनाके तो इसी standard voltage को इदर लेकर आ रहा है तो यहांसे आपको देखे तो यहां यह कहने देखो in ic को in ओ रहा है बी 3 पे बी 3 पे इन यह रहा है और दूसरे एंड जा रहा है बूश को स्थली सरी एंगर को किरेंट चाहिया दूस्री आपकर फ्सबीस्ट क केल स्पाँ प्रख tonight मुषटफ़ पितल करदा वे व्रमाइगत करें चिनकर तो सब्सक्राइब को अपनेकटेंट तो देखेंगो बूश्ट करेगा वोल्टेज को क्या करेगा बूश्ट करेगा आपका आने वाला वोल्टेज क्या है फोर वोल्टेज वोल्टेज को हम लैटिंग के लिए आपको 1622 वोल्टेज चाहिए तो यहां क्या कर रहा है बूश्ट कोईल बूश्ट करके आपका यह इदर देगे तो पापका 16 नशाया चाहिए यहां मर इपास कितना रहा है वीपी हैस्ट के पास फौर ब्लटेज और न तो फौर रोल्टेज को हम 16 बनने के लिए आप यदर भूस्ट कायल युज कर रहा है भूस्ट कायल सेकंड है अनक्टेड टूब स्विच लाइन तो यह बूस्ट होने के पाद इदर पॉल्स इस आएगा यहीір क्या कर रहा है तो यह सीचोव अधे सब्सक्राइब टेच्व तोग Peng वोल्टेच प्रोड़ेक्षिन के साथ हाए अफ्ट आ इस एंपर इसे को जा रहा है और तीन क्या पाश्टर का काम क्या है इसमें फुछ भी एसे नॉयसेस एसे पलसेस कुछ आये तो क्यों बोलतों अधर रिक्टिफायरड एस टूडीशी क्या फिर भी कुछ एसे सबसे नोड है तो एक अच्छी क्या करेगा वह यह सी तो ग्राउंड करके DC to DC, pure DC, DC to pure DC आपको LCD, black light, direct anode track में लेके आके through resistor, 0 ohms का resistor like a fuse, standard voltage को फिर current flow को बराबर आ रहा नहीं है, थोड़ा safety के लिए आपको एक resistor यूज कर रहा है, यह resistor में कुछ भी आपको problem है, तो आप यह resistor में आपका कुछ और रेसिस्टर ओपन वातों भी इदर voltage नहीं आएगा, और वो रेसिस्टर से आपका voltage बराबर आके, यहाँ कैपास्टर से फिल्टरट होके, आपका 20 pin पे आ रहा है, 20 pin पे आपको इधर आ रहा है, तो यहाँ आपको 16 voltage to 22 voltage, boost voltage यहाँ मिल रहा है, 20 pin में, देखो इधर, पहले मैं बदा रहा है, और एक बार, VPH voltage 4L से आपका रेसिस्टर क्या कर रहा है, stable, वो तो current flow को बराबर करके, आपका कैपास्टर को दिया तो, कैपास्टर AC pulses को ground करके, प्यूर DC को boost coil को दे रहा है, boost coil connected to दूसरे and switch line, तो IC आन होने के बाद, boost coil बूस्ट करेगा, तो बूस्ट कर हमारा rectified DC कर रहा है, तो DC करके, DC ते आपका कैपास्टर कुछ भी आया, तो DC को pure DC बनाके, DC to pure DC बनाके, आपका, आपका display connector के पास through resistor से, 0 ohms resistor है, इन्हों भी current flow, इधर एक नहीं तीन कैपास्टर क्यूं उस किया, पहले वीडियो में मैं बताया, एक feasible resistor थू, direct हमारा 20 pin पे आ boost voltage, आपका 4 voltage को हम इधर क्या किया, 16 voltage बना दिया, तो यह कैपास्टर क्यूं उस किया, इधर यह diode का क्या हो रहा है, boost coil का क्या हो रहा है, इधर हर एक component एक role play कर रहा है, वो role क्या है, और आपका पहले वीडियो में आप देख सकते है, basic electronics का एक वीडियो है, उसमें आप आप देख सकते हैं, आप direct IC से आ रहा है, तो यह है हमारा LCD, black light, LED, cathode 1, okay, direct IC से, direct IC से देखे तो, आपका display connector को, एक resistor through, 0 ohms, रिसिस्टर के, इधर FLB रह सकते है, लाइतो, feasible resistor भी रहता, वो production के लिए, दे रहा है, तो यहाँ से आपको, एक capacitor भी filter करके, आपका 18th pin पर आ रहा ह है, तो IC IC LCD, cathode 2 भी आप चेक कर सकते है, cathode 2 में भी आप चेक कर रहे तो, आपका direct IC से आ रहा है, यहाँ भी एक, आपको direct resistor through, एक capacitor through, आपका line पर आ रहा है, ज्यादा तरह यह cathode 1, cathode 2 प्रावलों नहीं आएगा, यह cathode 1, cathode 2 में प्रावलों आएगा, तो आपको half light आएगा cathode 1 एक line है, cathode 2 के एक line है, इसमें क्या है, दो line का anode common रहेगा, दो cathode line separate रहेगा, तो आप इदर में अब इसको troubleshoot कैसा करना हम देखेंगे एक बार, तो पहले आप कभी भी आने टाइम में, हम troubleshoot करने टाइम में, बूस्ट कोईल, आपका voltage देगो, आपका voltage आ रहा है, बूस इसको filter करके, आपका voltage, 16 voltage आपको display connector पर दे रहा है, तो यह हम कभी भी देखने टाइम में, सर्कुट देखने टाइम में, वैसा स्टार्टिंग से ending तक देखना पड़ेगा, स्टार्टिंग से ending तक देखना पड़ेगा, तो हम troubleshoot करने टाइम में, कभी भी तो पिच्छे से जाना पड़ेगा, यहां से वहां जाना पड़ेगा, अभी हम सर्कुट पड़ने टाइम में, स्टार्टिंग से ending तक, हम troubleshoot करने टाइम में, ending to starting तक, चलो देखेंगे अभी, आभी देखें तो आपका यह connector दिख रहा है, तो यह connector पे आपको diode mode, हमारा multimeter यूज़ करके, इस तो पहले क्या है, आपका connector में, देखो, इधर दिख रहा है, 19th pin, कुछ भी connected नहीं है, इसको लाइन, तो आपका multimeter diode mode पे आप छेक करने तो इधर OL आएगा, means NC, no connection, no connection मतलब NC, no connection, यहां देखो, 21 pin में देखें, तो यह connected to ground, तो आपका board ground value आप diode mode पे छेक करना है, पहले, आ 0000 आएगा, इस आएगा, ने तो 0.001 आएगा, तो ground value चेक करने, तो 0 आएगा, आपको NC चेक, यह दर ground check करने तो 0 सा आएगा, तो NC में चेक करने तो OL आएगा, ठीक है, अभी इधर देखें, तो, इधर चेक करने तो NC में आपको ground पे ground value आरहा है, ठीक है, यह 24 pin, 27th pin, 30 pin, 33 pin तो यहां भी एक पिन दिया है 8 पिन ग्राउंड वाला है और इदर तो थोड़ा एंसी भी दिया 12 15 16 19 यह पूरा एंसी नॉंट कनेक्टड वो इसमें ओल आएगा आपको तो ठीक है आप ओल आया और राउंड आया ओके तो यहां आपको 19 पिन में ओल आया 21 पिन में आपको ग् जाए और नॉट कनेक्टड वह यहां थे राम तुंटी पिन में चेक कर तो 18 पिन में 17 पिन आपको क्या आना चाहिए कुछ तो कुछ वैल्यू आना चाहिए लाइग फोरन दिजिरो पांट फोर फोरंड़ दिजिरो पांट फाहंड़ फैफटी एसा कुछ तो भी कुछ वै एक बार आनोड के देखेंगे इधर मेरे को आपको लाइन वैल्यू आना चाहिए तो इदर गलती से एक्जाम्पल यह टूंटी पिंग में आपको ओयल आ रहा है क्या प्राब मुआ रहा है वह लाइन पर आपको ओयल आ रहा है तो मैं क्या बल रहा है यह रेसिस्टर कुछ आएगा ब्रिज कट हो गया यहां वैल्यू आएगा आपको 0.430 एक्जाम्पल अभी इदर नहीं आएगा वहल क्यों बोलतों रेसिस्टर क्या हुआ कट हो आपका कंटर में भी क्या आएगा बोल आएगा तो यह है वैल आय तो आपको पता चल रहा है रेसिस्टर क्या आफ दो आपको डैयोड मोड को वैपन बोलते हैं तो आपका लैन के नहीं है आपका डैयोड मोड पर हम चिक कर सकते हैं में चिक कर सकते हैं टूंटी में घल्ती से 0 सा रहा है means 0.00 Ground value आ रहे है आपका 21 pin में कुन सा value आ रहे है वो यी value galaxy से 20 pin में आ रहे है means क्या हो गया ये capacitor short तो ये capacitor ground connected है तो ground value यहाँ दिख रहा है ground means line क्या होगा ground हो गया means short हो गया यहाँ 0 सा आएगा तो 21 pin में क्या ground value आ रहे है तो यहां को समय में आ रहा है क्या वूलके तो इसमें एंसी घब आएगा 19 पिन में ओल आएगा क्यों बोलतों तो यहां हमको वाल्यू आना चाहिए लाइन ओके बोलतों पर यहां वोल और ग्राउंड आरा बूलके आपका मल्टिमेटर बता रहा बोलतों आपका लाइन चिक करना पड़ेगा वह लाइन पे आपका रेसिस्टर कुछ कट हुआ तो वह लाइगा पर करना वह लाइगा क्यृप पास्टर कुछ शॉर्ट आतों आपको वोयल मिल्ज क्या है ओपें लाइन तो यह ये पहले मीई तो यह बें ओपन ऊपन ऊपन रॉपन होने के बाद मीं वोयल राएगा कि भी इदर तुन्टी पिन में क्या आहएगा आपको वएल आएगा 20 pin में OL आएगा तो इसलिए आइसा हम यह रेसिस्टर यह रेसिस्टर है यह डायोड है रेक्टिफाइड डायोड और एक बोश्ट वाल यह तीनों क्या है सिरीस पर है इसलिए वह त्यूनों में कौन सा भी सिरीस लाइन कुछ कट वहा तो आपको यह दर OL आएगा इधर OL आएगा तो हम नेश्ट की छिख करेंगे अब भी जीरो सा है तो आपका जीरो सारा बोलतो हम छिख कर रहे है पहले यह लाइन पे क्या-क्या आपको देखना पड़ेगा तो यह 20-pin के लिए लाइन में प्राइल में कौन सा कौन सा यह इसा हम क्या करना है तुम आपको अच्छ रहे बता रहा है आपको इधर वह लाए तो लैन कटवा बूल के और इधर कुछ भी शॉट वह तो यह लाइन पर आपका जीरो दिखार रहा है वलतो डैयोड मोड पर आप आच्या तरक से आम इधर चेक कर सकते हैं आप इजी लिए अब क्या है आप इधर डैयोड कुछ ओपन वा तो आपका IC पैड इधर देके तो वोल आएगा ओके क्यों तो आलड़ी बता है सिरीस में कट वा तो यहां और देके तो यहां भी आपको वालू नहीं आएगा यहां भी वहालेगा कब वो एक डै डैओर ऎोपन हुआ तो आइसा प्रादमों आएगा आपको ओल आएगा ओके तो यह है इदर डैयोड यह डैयोड शॉट रूब हुआ तो यह डैयोड शॉट होआ तो आपका लाइन व्यालिवी देखो तो में क्या वैलू आ रहा है chem outta वियादो ल 702 शाराच से एक वी 80 हो इसे थैंढे तो आपका 202 एक. आरना चाहिए है तो डियोड該र। चेकिंग। में आपको ने चले आपको तो दोनों तरफ सेंदे आ रहा हैはは स्झी Fraser तो यह शॉट हुआ नई हुआ आपको पता चलेगा आपका लाइटिंग ट्रैक आनोड पर कम सब्सक्राइब 450 से 400 से 500 तक आपको वैल्यू आएगा इससे खंव आ रहा बोले तो आपका डैयोड का चिक करना बड़ेगा डैयोड कुछ शॉट है क्या है ओपन हुआ तो ओन आएगा बट शॉट हुआ तो आपका वैल्यू आएगा बट लो वैल्यू आएगा तो लो वैल्यू आएगा तो पी नेमर वन कनेक्टेट तो दुसरा लाइंग पी नेमर टू कनेक्टेट तो दुसरा लाइंग ए सीरीज पे है तो इसलिए आम चेक कर रहे दूरों तरफ एक ही नालीओ आनला मोल तो मूझ शॉट है में जादा लोग नए चिक करता है तो यहां देखो यह बूस्ट कवाईल का बूस्ट कवाईल चिक करने टाइम में स्टीच लाइन कोन भी नए देखता है few तो देखो यहां आपका टुंटी पीन में चिक करें तो आपका देखो आप इधर देखें तो इधर 4 ओल्टेज देराया है जाए वीपेंच वोल्टेज अब 3.7 तो 4.2 पकड़ा तो 4 ओल्टेज पकड़ा तो यहां भी 4 ओल्टेज आएगा वोले नहीं हुआ जाएगा बूटेज दा yol्य मों घृट वैल्टेज एकर कौंड डेखेंगा तो यह दहुत एक कोन भी 08 तोजहर देखेंगा लाइन switch line connector नहीं है भूस्त क्यों हिर्च आइगा आपका output is क्या मोई न्याज ग्साएगर Jeśli अब तो नेस्ट vont करेंगे विस Π一 thế प्लेजी प्लाफ सब्राइट ऐन प्र इदर 4 voltage आएगा हम display लगाना के बाद display signal CP को जाके हमारा CPU नहीं के PM आपका enable voltage enable voltage आपको देना चाहिए enable करें तो switch करने के switch होने के बाद ये boost while switch करें तो तब आपका boost voltage बनाएगा तो without load without display आपको 4 voltage आएगा with load आपको 16 voltage मिले गए with load आपको इदर 16 voltage आएगा तो यहां देखे तो आपका lighting section में आप देखे तो पहले इदर first हम 4 voltage को 16 voltage कैसा बनाया आप मैं बता दिया तो इदर main important switch line वो भी देखना पड़ेगा तो next ये IC की काम करने के लिए और क्या चाहिए वो भी देखेंगे आप तो first यहां आप चेक करेंगे तो यहां देखो इसमें पहले देखो इदर दो line I2C lines दिख रहे तो पहले ये IC ये पूरा सही है फिर भी आपका light नहीं आ रहा बोलतो पहले in voltage चेक करना पड़ेगा आइसी चेंज गिया आप डियोड चेंज गिया फिर भी नहीं आए तो आप इन voltage नेक्स क्या चेक करना है I2C चेक करना है तो I2C इंटर इंटिग्रेटेड़ सर्क्यूट थ्रू कम्मिनिकेट होना है CPU से light IC तो यह lines में कुछ भी आपको problem है तो भी नहीं आएगा Okay Serial data and Serial clock एक CPU से आएगा यह lines पूरा आपको CPU के आएगा voltage from PMIC से आएगा आपको So इधर हम देखें तो LCD I2C Serial data Serial clock कहा से आ रहा है हम देखेंगे यहां देखो CPU से आ रहा है Okay आपका CPU से यह lines आ रहा है तो देखो आपका यह I2C Lens कुछ में problem है तो भी IC work नहीं करेगा आपका voltage बोलतो यह light काम नहीं करेगा आपका light नहीं आएगा और नेस्ट हमको main voltage चाहिए enable voltage यह enable voltage आए तो ही IC work करेगा तभी स्विच होगा तभी boost voltage आएगा यह voltage आपका assistant PM PM से आएगा एक-एक model पे CPU से आएगा तो यहां देखेंगे आप PM 439 से आ रहा है 489 439 4 PM से आ रहा है वो voltage देगो U1201 PM UIC PMR PMU main PMR PMU तो यहां से आपका enable voltage आ रहा है hardware enable voltage यह voltage अग नेस्ट हम बात करेंगे PWM power with module, pulse with module CAPC content adapt to backlight control कौन सब भी नाम से आपको इदर बता सकते है यह lines क्या है brightness level control करने के लिए तो यह line में कुछ भी problem है तो आपका brightness level control नहीं आएगा control नहीं होगा तो आपका original display लागा दिया और दूसरी display अच्छा तर डिस्पे लागा तो यहां देखे तो आल्रेडी बता दिया आपका lighting track अनोड cathode में कुछ भी problem है तो आपका half light प्रब्म आएगा आपका क्यावन कटे तो half light आएगा K2 कटे तो दूसरा line half light आएगा बुलतों दो लाइन पे एक आ रहा है एक नए हो रहा है तो यह एक आनोड कॉमन है दोनों को आ रहा है cathode में एक cathode कटवा तो ओ लाइन काम नहीं करेगा दूसरा cathode कटवा तो ओ लाइन काम नहीं करेगा ओके यह दोनों आप cathode कटवा तो ज्यादा से ज्यादा प्रब्म आपको half light आएगा आपको 17th pin 18th pin में हम चिक कर सकते हैं तो यहां आपको easily find out हो जा रहा है आपका multimeter diode mode use करे तो आपको यह दर line okay क्या line short है क्या आप cathode 2 के भी IC से direct आ रहा है वह इधर बता रहा है तो यह ही है तो ऐसा यह पूरा यह line step by step आप देखे तो आपका main important क्या है हर एक point to point आपको समय में आना चाहिए तो यह lighting देखो कभी भी कूर सा भी model पे वही तरह रहेगा आपको इसमें VPH कैसा generate हो रहा है voltage को boost voltage कैसा बना रहा है इसमें boost coil क्या है rectified diode क्या है IC क्या काम कर रहा है इसमें IC में क्या क्या lines आ रहा है यह पूरा आपको clearly बताना पड़े समझ में आना चाहिए आपको समझ में आए तो और easily mobile repairing कर सकते आप schematic through repair कर तो आप कौन सा भी model आप repair कर सकता है और next video में माई आपको पूरा clearly troubleshoot करके देखाएगा पूरा आपको